नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल PREVIOUS EXAM पे। जैसा कि आपको पता है, यहाँ पे रोज़ इवनिंग 9 पीएम में GK GS का स्टैटिक वीडियो डाला जा रहा है और ये वे वीडियो है जो एनटीपीसी एग्ज़ाम में बार बार पूछा गया है। तो जो बच्चे सीरियस रूप से एनटीपीसी का तैयारी करना चाहते हैं वो इस वीडियो को रोज़ देखें और जो बच्चे और कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं वो भी देखें, क्योंकि यहाँ पे वही क्वेश्चन डिस्कस किए जा रहे हैं जो बार बार रिपीट किए जाते हैं। तो इवनिंग में 9 पीएम आप रेडी रहें और यहाँ से रोज़ आपको 20 क्वेश्चन का एक पीडीएफ के साथ में वीडियो एक्सप्लेन किया जाता है, तो यहाँ पे देखना ना भूलें। एक बात और बताना चाहूँगा, इस चैनल पे सुबह सुबह रोज़ मैथ का सुपर ट्रिक्स दिया जा रहा है आपको, उसे भी आप देखना ना भूलें। और बाकी अलग अलग एग्ज़ाम के क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं, PREVIOUS EXAM के क्वेश्चन जैसे दिल्ली पुलिस का, सी टेट का, तो वे सारे भी क्वेश्चन आप देखते जाएं और रोज़ आप GK का शाम में इवनिंग में देखना ना भूलें। तो आपको दोस्तों लेके चलते हैं आज का पहला सवाल, और आज का पहला सवाल है आपके सामने, सुंदरबन वन विश्व के टाइडल हेलोफाइटिक जंगल का सबसे बड़ा एकल ब्लॉक है। तो हाइडल हेलोफाइटिक का सबसे एकल ब्लॉक है वो है मैनग्रोव। क्या है? मैनग्रोव। हाइडल हेलोफाइटिक का मतलब होता है ज्वारीय लवणीय मैनग्रोव, और यह जो एरिया है वह 1,40,000 हेक्टेयर में फैला हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो आपने देखा कि हाइडल हेलोफाइटिक का सबसे बड़ा एकल ब्लॉक, एक सिंगल ब्लॉक क्या है? मैनग्रोव है। किसका? सुंदरबन डेल्टा का। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक वन क्षेत्र है? तो सर्वाधिक वन क्षेत्र ऑप्शन बी मध्य प्रदेश इसका सही जवाब हो जाएगा। तो सर्वाधिक क्षेत्रवाइज पूछा जाए तो मध्य प्रदेश हो जाएगा, दूसरा नंबर पे अरुणाचल प्रदेश आता है और तीसरा नंबर पे छत्तीसगढ़ आता है। मध्य प्रदेश के क्षेत्र के बारे में आपको बता दूं, यहाँ पे सतहत्तर हजार चार सौ बासठ किलोमीटर स्क्वायर के एरिया में वन पाया जाता है। तो यहाँ सबसे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सर्वाधिक वन किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, भारत के भारत में समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर क्रिकेट का मैदान किस राज्य में स्थित है? तो सर्वाधिक ऊंचाई पर क्रिकेट का मैदान हिमाचल प्रदेश में स्थित है और उस स्टेडियम का नाम है, उस मैदान का नाम है उस मैदान का नाम है चायल। क्या नाम है? चायल। चायल हिंदी में चायल बोलते हैं और इंग्लिश में चैल बोलते हैं। इसका क्या नाम है? चैल। कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में। यह समुद्र तल से सबसे ज़्यादा ऊंचाई पे स्थित है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई 7500 मीटर है। कितना है? 7500 फीट। कितना है? 7500 फीट है। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान आपका उत्तराखंड में स्थित है। यहाँ पे दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे कई तरह के फूल हैं, इसलिए इनको फूलों की घाटी, वैली ऑफ द फ्लावर कहा जाता है। यहाँ पे जानवरों की बात भी करें तो अलग-अलग रंगों के जानवर भी पाए जाते हैं, जैसे काला हिरन, लाल लोमड़ी, लोमड़ी, भूरा भालू, नीली भेड़ आदि जानवर भी पाए जाते हैं फूलों की घाटी उत्तराखंड में। इसका सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है? तो यहाँ पे ऑप्शन सी सियाचिन ग्लेशियर आपका सही जवाब हो जाएगा। यह सियाचिन ग्लेशियर काराकोरम हिमालय में स्थित है, जिसकी लंबाई 700 किलोमीटर है। यह कहाँ पे स्थित है? सियाचिन ग्लेशियर काराकोरम हिमालय में स्थित है। इसकी लंबाई कितनी है? तो 70 किलोमीटर है। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, भारत के संविधान के अनुसार कितनी भाषाओं को कार्यालयी भाषा का दर्जा दिया गया है? मतलब कितनी भाषा को संविधान में दर्जा दिया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा वर्तमान में 22 भाषा को संविधान में भाषा का दर्जा दिया गया है। यदि बात किया जाए बानवे, बानवे संविधान संशोधन के पहले, बानवे संविधान संशोधन के पहले आपका ये कब हुआ था? 2003। इसके पहले हमारे संविधान में कुल 18 भाषाएं थे। बाद में 4 भाषा को और ऐड किया गया और भाषाओं की संख्या कितनी हो गई है अब? 22 हो गई है। अब एक और बात पूछा जाए, संविधान के किस अनुसूची में है? तो 8वां अनुसूची में है। कहाँ पे है? 8वां अनुसूची में है, 8th शेड्यूल में है। नेक्स्ट सवाल, आम आदमी पार्टी का गठन किस वर्ष किया गया था? जैसा कि आपको पता है आम आदमी पार्टी का सरकार नई दिल्ली में है, उनका, उनका सीएम कौन है? केजरीवाल, अरविंद केजरीवाल हैं। अरविंद केजरीवाल और अन्ना हजारे एक सामाजिक कार्यकर्ता थे। उन्होंने, उन्होंने आम आदमी पार्टी का गठन 26 नवंबर, 26 नवंबर 2012 को किया था। कब किया था? 2012 का। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सही हो जाएगा, 2012। नेक्स्ट सवाल, आपका नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल क्या है? तो यह एक फास्ट ट्रैक कोर्ट है। यह क्या है? फास्ट ट्रैक कोर्ट है जो पर्यावरण से संबंधित चीज़ों को डील करता है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन एक हो जाएगा, ये हो जाएगा फास्ट ट्रैक कोर्ट किसे कहते हैं? तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को कहते हैं। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, ओबीसी के वर्ग में क्रीमी लेयर की पहचान करने के लिए नियुक्त समिति का क्या नाम था जिसने उन्नीस सौ तिरानवे में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की और उसे स्वीकार कर लिया गया था? तो इस कमेटी का नाम था ऑप्शन सी रामनंदन समिति। क्या नाम था इसका? रामनंदन समिति। इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में और अपनी रिपोर्ट इसने उन्नीस सौ तिरानवे में प्रस्तुत किया था, जिसे सरकार ने स्वीकार कर लिया था। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, एक भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो एक भारतीय राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री की बात किया जाए तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सुचेता कृपलानी। ये यूपी की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी थी और कब बनी थी? उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। कब बनी थी? उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में बनी थी। नेक्स्ट सवाल, एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने सदस्य को संसद में नामांकित किया जा सकता है? कल हमने बात किया था कि एंग्लो इंडियन के दो सदस्यों को राष्ट्रपति के द्वारा संसद में नामांकित किया जा सकता है। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, किस वर्ष पूना समझौता पर हस्ताक्षर किए गए थे? तो उन्नीस सौ बत्तीस, ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। उन्नीस सौ बत्तीस में महात्मा गांधी के समर्थक और अंबेडकर के बीच में इस प्रस्ताव पर साइन हस्ताक्षर किए गए थे। इसका सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ बत्तीस। ये समझौता किसके किसके बीच में हुआ था? तो महात्मा गांधी और अंबेडकर साहब के बीच में हुआ था। नेक्स्ट सवाल, उन्नीस सौ अट्ठाईस में बरदौली सत्याग्रह अंततः किनके नेतृत्व में किया गया था? तो बरदौली सत्याग्रह जो किया गया था वो किनके किनके नेतृत्व में किया गया था? तो उनका नाम है वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल इसका सही जवाब हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सरदार वल्लभ भाई पटेल सही जवाब हो जाएगा। और सरदार वल्लभ भाई पटेल को बरदौली सत्याग्रह में ही महिलाओं ने उन्हें सरदार की उपाधि दी थी। किसकी उपाधि दी दी थी? सरदार की। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, रॉयल एक्ट किस वर्ष में पारित किया गया था? तो रॉयल एक्ट 1919 ईस्वी में पारित किया गया था। कब पारित किया गया था? 1919 ईस्वी में पारित पारित किया गया था। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। अब रॉयल एक्ट क्या था? तो अंग्रेजी सरकार जिसको चाहे जब चाहे बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद रख सकती थी। इन इस एक्ट को क्या कहा जाता था? बिना वकील, बिना कानून और बिना दलील का कानून भी कहा जाता था। बिना वकील, बिना दलील और बिना अपील का कानून भी किसे कहा जाता था? रॉयल एक्ट को। और इसके अंतर्गत अंग्रेजी सरकार जिसे चाहे जब चाहे बिना मुकदमा चलाए जेल में बंद रख सकती थी। तो ये कब पारित हुआ था? 1919 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, किस त्यौहार के दिन, किस त्यौहार के दिन जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था? तो बैसाखी के त्यौहार के दिन ये जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। ये कब हुआ था? तो ये 1919 ईस्वी में हुआ था। ये कब हुआ था? 13 अप्रैल 1919 ईस्वी में हुआ था। इस दिन क्या हुआ था कि जनरल डायर ने निहत्थी शांतिपूर्ण भीड़ पर गोलियां चलाकर हजार लोगों की हत्या कर दी थी। क्या कितने लोगों को? हजार लोगों को हत्या कर दी गई थी। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, किस समकालीन चित्रकार ने महात्मा गांधी पर चित्रों की एक श्रृंखला बनाई थी? तो अतुल डोलिया। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, अतुल डोलिया एक प्रसिद्ध चित्रकार हैं जिन्होंने महात्मा गांधी पर चित्रों का एक श्रृंखला बनाई थी। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा कांग्रेस के किस सत्र में पहली बार वंदे मातरम गाया गया था? तो 1896 ईस्वी में रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा कांग्रेस के सत्र में पहली बार वंदे मातरम गाया गया था। अब एक यहीं से सवाल आता है, वंदे मातरम जो हमारा भारत के राष्ट्रीय गीत है, उनकी रचना किसके द्वारा की गई थी? तो इनकी रचना की गई थी बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा। लेकिन कांग्रेस के सत कांग्रेस के अधिवेशन में अठारह सौ छियानवे ईस्वी में पहली बार रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा गाया गया था। इसका सही जवाब अठारह सौ छियानवे हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल, सबसे लंबे समय तक भारतीय कांग्रेस के मुस्लिम अध्यक्ष कौन रहे थे? तो सबसे लंबे समय तक भारतीय कांग्रेस के मुस्लिम अध्यक्ष मौलाना अब्दुल कलाम आजाद, ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। उन्होंने सबसे लंबे समय तक भारत के नेशनल कांग्रेस के मुस्लिम अध्यक्ष रहे थे। और ये कब से कब तक रहे थे? 1940 से 1946 तक रहे थे। नेक्स्ट सवाल, स्वतंत्रता संग्राम में मदद करने के लिए लोकमान्य तिलक द्वारा कौन सा अखबार शुरू किया गया था? तो स्वतंत्रता संग्राम में मदद करने के लिए लोकमान्य तिलक के द्वारा केसरी नामक अखबार शुरू किया था, गया था। ये कब शुरू किया गया था? तो 1881 ईस्वी में दो अखबार शुरू किया गया था। उन अखबार एक तो केसरी था और दूसरा नाम क्या था? मराठा। ये दोनों अखबार एक साथ शुरू किया गया था हमारे देश के स्वतंत्रता संग्राम में मदद करने के लिए। नेक्स्ट सवाल, पौधे का कौन सा हिस्सा पानी और जल खनिज के परिवहन को सक्षम करता है? तो जैसा कि आपको पता है कि पौधे का जाइलम, जाइलम एक हिस्सा होता है जो पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम करता है। मतलब जाइलम के द्वारा ही पौधे पौधे के अंदर पानी का परिसंचरण होता है। यदि यहाँ पे भोजन की बात किया जाए तो फ्लोएम आ जाएगा। तो यहाँ पे कैसे पानी, पानी को क्या बोलते हैं? जल बोलते हैं। जल को जाइलम के द्वारा और फ्लोएम के द्वारा, फ्लो, फ्लोएम, फ्लोएम के द्वारा भोजन को, किसको? भोजन को। तो परिसंचरण किसके द्वारा होता है? पानी और खनिज का जाइलम के द्वारा और भोजन का फ्लोएम के द्वारा होता है। आज का ये अंतिम सवाल है। आप वीडियो को रोज 9 बजे इसी तरह से आप देखा करें, आपको बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पे डिस्कस किए जाते हैं जो एनटीपीसी में बार-बार पूछे जाते हैं। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें ताकि बाकी और लोगों को पता चले कि हाँ, यहाँ पे GK का रोज़ एक सीरीज चलता है। और मैं एक बात और बताना चाहता हूँ कि आप जब मैं इस सवाल को कर रहा होता हूँ, आप भी साथ-साथ में इसका ऑप्शन चूज करें और सही जवाब देखें कि आपको 20 में से आप कितने नंबर ले पाते हैं, आप कितने पानी में आपकी तैयारी किस लेवल की है। तो इस तरह से आप रोज कंटिन्यू 9 पीएम पे आप आ जाइए PREVIOUS EXAM यूट्यूब चैनल पर और वीडियो को रोज देखिए और इसका ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उठाइए। आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye and take care.